Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपको बताऊंगा कैसे मैं अपने स्केचेस को पैक करता हूं कोरियर करने के लिए, कमीशन स्केचेस को, जिससे वो ख़राब ना हो और फटे नहीं। मुझे Instagram पे ऐसे काफ़ी लोग पूछते रहते हैं या फिर YouTube पे कमेंट्स आते रहते हैं कि आप लोगों के कि कैसे स्केचेस को पैक करें जिससे वो फटे नहीं, ख़राब ना हो कोरियर के टाइम। सो मैंने सोचा एक वीडियो बना लेता हूँ इस पर। सिंपल सा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा जिससे आप भी अपने स्केचेस को इसी तरह पैक कर सकते हैं जैसे मैं हमेशा से करते आया हूँ। स्केचेस को ठीक से पैक करना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ऐसा ना हो आप बहुत मेहनत करके स्केच बनाओ और वो कोरियर के टाइम फट जाए या ख़राब हो जाए। सो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और आपको भी समझ आ जाएगा कि कैसे सही तरीका है कोरियर को पैक करने का स्केचेस के लिए। सो मैं यूज़ करता हूँ इस तरह के एनवेलप्स जो कि आपको किसी भी स्टेशनरी शॉप पे इजीली मिल जाएंगे। ये A3 size के है क्योंकि मैं अभी एक A3 size का स्केच पैक करने वाला हूँ। एक रख लेते हैं। इसके बाद मैं यूज़ करता हूँ इस तरह के कार्डबोर्ड के पीसेस, ये भी आपको स्टेशनरी शॉप पे इजीली मिल जाएंगे। देख सकते हैं काफ़ी सॉलिड है। सो इससे आपका स्केच फोल्ड नहीं होता है। ये मैंने एक एनवेलप के साइज का कट करके रखा है ऑलरेडी। इसको इस तरह से मैं एनवेलप में डाल देता हूँ। इसके बाद जो स्केच बनाया है, जो भी आपको स्केच कोरियर करना है, जैसे मैं अभी एक स्केच, ये कमीशन स्केच मैंने बनाया हुआ है, ये मैं अभी कोरियर करने वाला हूँ। सो मैं इसको डाल रहा हूँ इस एनवेलप में। इसमें मैंने फिक्सेटिव स्प्रे भी यूज़ कर लिया है, एक मिनट में दिखाता हूँ। ये स्प्रे मैं इस पर ऑलरेडी यूज़ कर चुका हूँ, इसकी वीडियो मैंने बनाई थी, इसको कैसे यूज़ करना होता है वो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है अगर देखनी है। इस पर स्प्रे मैं यूज़ कर चुका हूँ ताकि ये ख़राब ना हो, शेडिंग ऐसे रब करने से भी ख़राब नहीं होगी। सो कोरियर के टाइम भी शेडिंग ख़राब नहीं होती है स्प्रे यूज़ करने से। इसके बाद मैं इसको उल्टा करके इसमें डाल देता हूँ, कार्डबोर्ड की साइड पे स्केच रख के ऐसे इसको डाल के अच्छे से इसको टेप लगा के अब इसको बंद कर देता हूँ मैं। सेलो टेप यूज़ करके इसको अच्छे से बंद कर दूंगा अब मैं बस। और अब इस पर सामने की तरफ एड्रेस लिख के और पीछे की तरफ अपना एड्रेस लिख के मैं इसको कोरियर कर देता हूँ। और इसके सारे कॉर्नर्स पे भी मैं स्केच सेलो टेप लगा लेता हूँ ताकि कॉर्नर्स भी फटे नहीं और स्केच साइड से भी ख़राब ना हो जाए। बस यही सिंपल प्रोसेस है, आप भी यही प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं, काफ़ी ईजी प्रोसेस है। मैं तो हमेशा से ऐसे ही पैक करते हूँ और इससे काफ़ी अच्छे से पहुँच भी जाता है स्केच बिना डैमेज हुए। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करना। Thank you so much for watching.